सब्सक्राइब कीजे क्रिकॉन रेल यूट्यूब चानल को और दबाईए इस पास में दिये गए बैल आइकन को तकि आपको मिल सके रेलवे से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मेरा आमें संस्कारड और आप देख रहे हैं क्रिकॉन रेल यूट्यूब चानल दोस्तों महाराश्टर के बाद में पंजाब ऐसी दूसरी स्टेट होने वाली है जहां पर हाइपर लूप चलाए जाने वाली है दोस्तो हाइपर लूप जमीन पर चलने वाला सबसे तेज रेल सिस्टम है जो की 1000 किलोमीटर पती घंटा से भी जाधा की रफतार से दौरता है दोस्तो महाराष्टर की सरकार ने पहले ही वर्जिन वन के साथ में पार्टनर्शिप करके पूने से लेकर मुंबई के बीच में भारत का पहला हाइपर लूप नेटवर्क बनाने की प्लानिंग कर ली है और इसके बाद में आती है पंजाब हाइपर लूप जो की चंदीगर से लेकर अमरिसर की बीच में चलने वाली है दोसो हाइपर लूप की मदद से आप लोग चंदीगर से लेकर अमरिस सरका सफर मात्र 35 से 40 मिट में पूरा कर पाएंगे दोसो ऑफिशल्स का कहना है कि पंजाब की गवर्नमेंट बहुत ही जल्दी अमेरिका की कमपनी वर्जिन वन के साथ में M.O.U. यानि की Memorandum of Understanding को साइन करने वाली है दोसो इस कमपनी का UAE की कमपनी के साथ में टाइ अप है और इसी के मदद से ये कमपनी भारत में Hyperloop को लाने की कोशिश कर रही है दोसो जो Hyperloop भारत में चलाई जाने वाली है उसकी टेस्टिंग अमेरिका में नेविडा में हो चुकी है और भविश्य में इसको टरंटो से लेकर दुबाई के बीच में भी चलाने की प्लानिंग की जा रही है दोसो Hyperloop के हर एक पॉड में 28 लोगों के बैठने की श्रमता है और इसकी गती 1100 किलोमीटर से 1300 किलोमीटर पती घंटा के बीच में हो सकती है दोसो Hyperloop एक टनल जैसे सिस्टम में ट्रावल करती है जहां पर एटमस्फियरिक प्रेशर बहुत जादा कम होता है और इसी के साथ साथ ना के बराबर रेजिस्टेंस होता है दोसो ये टनल अंडरग्राउंड भी हो सकता है और ओवरग्राउंड भी हो सकता है ये सब कुछ डिपेंट करता है कि जमीन कहां पर मिलती है और किस तरह से मिलती है दोस्तो पंजाब की हाइपर लूप अमरिसर से चल कर जलंदर और लुध्याना में रुखेगी और आखिरकार चंदीगर पहुँचेगी दोस्तो हाइपर लूप के अधिकारियों ने कहा है कि इसका काम 2021 तक शुरू हो पाएगा और अगर इसका काम 2021 में शुरू हो जाता है तो इसका काम 2029 तक पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया जाएगा दोस्तो इस हाइपर लूप में लोगों के साथ साथ समान को लेकर जाने की भी विवस्ता की गई है दोस्तो महाराश्टर की गवर्मेंट ने पहले ही वर्जिन वन के साथ में MOU यानि की Memorandum of Understanding को साइन कर लिया है और ये हाइपर लूप पूरे से लेकर मुंबई की बीच में चलने वाली है जो कि पूरे से लेकर मुंबई की बीच का सफर मादर 25 मिनट में पूरा कर लेगी अब देखने वाली बात ये रहती है कि इन दोनों ही हाइपर लूप का काम कब तक शुरू हो पाता है और आखिरकार इनका काम कब तक कंप्लीट होगा और हम लोग इसमें कब सफर कर पाएंगे दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही था अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो उसे जरूर से लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा अपने दोस्तों के साथ में स्पेशली उन दोस्तों के साथ में शेयर कीजेगा जो कि पंजाब में रहते हों क्योंकि उनके लिए बहुत ही जाद अच्छी न्यूज है और इसी के साथ साथ में आपका इसको लेकर क्या व्यू है मुझे जरूर से बताएगे नीचे कमेंट बॉक्स में और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जर देमा द्रम